वेलकम बच्चों BA part first year subject philosophy paper first Indian philosophy. आस्तिक दर्शन की परंपरा में हम वेदांत दर्शन पर चर्चा कर रहे थे। पिछले लेक्चर में हमने shankaracharya के जगत संबंधी विचार और माया सिद्धांत पर विशद रूप से चर्चा की है। आज हम करेंगे शंकर के Brahma संबंधी विचार। shankaracharya एकत्ववादी दार्शनिक कहलाते हैं। एकत्ववाद का अर्थ है जो एकमात्र सत्ता को स्वीकार करते हैं या एक ही सत्ता को मानते हैं। तो shankaracharya ने Brahma को ही एकमात्र सत्य माना है। Brahma को छोड़कर इस जगत में शेष जितनी भी वस्तुएँ हैं उसमें ईश्वर भी आ जाता है। इन सभी के लिए इन्होंने कहा है कि Brahma के अतिरिक्त शेष सभी असत्य हैं, सत्य नहीं है। पिछले लेक्चर में मैंने आपको ये बताया था कि shankaracharya ने सत्ता को, सत्ता के तीन रूप माने, तीन कोटियाँ मानी हैं, प्रातिभासिक, व्यवहारिक और पारमार्थिक। तो shankaracharya ने Brahma को पारमार्थिक दृष्टि से पूरी तरह से सत्य माना है और ब्रह्म को ही एकमात्र सत्य इसलिए कहा है कि ब्रह्म जो है वो स्वयं ज्ञान है, स्वयं प्रकाश है और Brahma का जो ज्ञान है वो उसके स्वरूप का ही एक पार्ट है, एक अंग है, इसलिए इसको उन्होंने इनको सत्य माना है। Brahma को सभी विषयों का आधार भी माना गया है। Brahma जो है देश और काल की सीमा से परे है। कार्य कारण का नियम Brahma पर लागू नहीं होता। shankaracharya ने Brahma के भी दो रूप स्वीकार किए हैं, सगुण ब्रह्म और निर्गुण ब्रह्म। निर्गुण ब्रह्म को उन्होंने Brahma माना है और सगुण रूप में उन्होंने ईश्वर माना है। तो निर्गुण जो शब्द है इसकी, इस रूप की जो व्याख्या है उपनिषदों में भी हुई है। वैसे तो Brahma निर्गुण है, परंतु Brahma को हम शून्य नहीं कह सकते।
उपनिषदों ने भी निर्गुणों, जो निर्गुण है, उसे गुणी कहकर गुण युक्त माना है। शंकर के ने कहा है कि Brahma जब एकमात्र सत्ता है तो हमारे जीवन का लक्ष्य भी यही होना चाहिए, ब्रह्म का साक्षात्कार करना। Brahma सर्वोच्च ज्ञान स्वरूप है और ब्रह्म ज्ञान से ही संसार का जो अज्ञान है वो समाप्त हो जाता है। वो अनंत है, सर्वव्यापी है, सर्वशक्तिमान है और इस भूत जगत का आधार भी है। सांख्य दर्शन में हमने पढ़ा था सत्कार्यवाद। वह सत्कार्यवाद के दो रूप माने गए हैं, परिणामवाद और विवर्तवाद। तो shankaracharya विवर्तवाद को मानते हैं। विवर्तवाद का मतलब है कि ये जगत जो है वो Brahma का विवर्त है, विवर्त यानी आभास है, प्रतीति है। इस आभास से, इस विवर्त से Brahma पर स्वयं कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जैसे एक जादूगर है, वो अपने जादू के खेल से दर्शकों को प्रभावित करता है, लेकिन स्वयं उस जादू से प्रभावित नहीं होता। उसी तरह से इस जगत में <clears throat> अज्ञान के कारण Brahma जो है हमें नाम रूपात्मक जगत में दिखाई देता है। इसलिए शंकर कहते हैं कि Brahma ही एकमात्र सत्य है और ये जगत जो है वो मिथ्या है। Brahma जो है सभी प्रकार के भेदों से भी रहित है। वेदांत दर्शन में तीन तरह के भेद स्वीकार किए गए हैं, सजातीय भेद, विजातीय भेद और स्वगत भेद। सजातीय भेद किसे कहते हैं? एक ही प्रकार की वस्तुओं के बीच में जो भेद पाया जाता है उसे हम सजातीय भेद कहते हैं। जैसे एक गाय का दूसरी गाय से जो भेद है, ये सजातीय भेद है, यानी एक ही जाति में। विजातीय भेद यानी दो असमान वस्तुओं के, यानी दो अलग-अलग प्रकार की वस्तुओं के बीच में जो भेद पाया जाता है उसे हम विजातीय भेद कहते हैं, यानी एक जाति का दूसरी जाति से भेद। जैसे गाय और घोड़ा, इन दोनों में जो अंतर है वो विजातीय भेद कहलाएगा। और स्वगत भेद यानी एक ही वस्तु और उसके अंशों के बीच में जो भेद होता है उसे हम स्वगत भेद कहते हैं। जैसे एक गाय के सींग और उसकी पूंछ में भेद, ये स्वगत भेद कहलाता है।
तो shankaracharya ने कहा है कि जो Brahma है उसमें ना तो सजाति भेद है, ना विजाति भेद है और ना ही स्वगत भेद है। जबकि रामानुज का दर्शन जहाँ हम इसके बाद में पढ़ेंगे विशिष्टाद्वैत, वहाँ पर शंकर के ब्रह्म और रामानुज के ब्रह्म में भेद प्रतीत दिखाई देता है हमें। क्यों? क्योंकि रामानुज ने Brahma को स्वगत भेद से युक्त माना है। वह इन्होंने कहा है कि Brahma जो है चित्त और अचित्त इन दो अंशों से विशिष्ट है। तो जो चित्त है और अचित्त है, है तो Brahma के ही अंश, लेकिन ये दोनों अंश जो है वो एक दूसरे से अलग-अलग हैं, भिन्न हैं। इसलिए उन्होंने Brahma में स्वगत भेद को स्वीकार किया है। shankaracharya ने Brahma को आत्मा भी कहा है, इसलिए इनका दर्शन आत्मा ब्रह्म के नाम से भी जाना जाता है। वे कहते हैं कि Brahma को सिद्ध करने के लिए किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि Brahma जो है वो स्वतः सिद्ध है, यानी अपने आप ही प्रमाणित है। इसी तरह से Brahma सत्य होने के कारण संसार के सभी विरोधों से भी मुक्त हैं, उसमें किसी भी तरह का विरोध नहीं है। वो त्रिकाल बाधित है, यानी तीनों कालों से वो बाधित है, यानी उसके, उसका कोई खंडन नहीं कर सकता, ना वर्तमान में, ना भूत में, ना भविष्य में, वह ऐसी सत्ता है। इसी तरह से शंकर ने Brahma को व्यक्तित्व से भी शून्य माना है। व्यक्तित्व में आत्मा और अनात्मा का भेद रहता है, जबकि Brahma जो है सब भेदों से शून्य है, इसलिए उसे निर्व्यक्तिक भी माना गया है। इसी तरह से Brahma को अपरिवर्तनशील भी माना गया है कि उसका ना विकास होता है ना विनाश होता है, वो निरंतर एक जैसा ही रहता है। अब शंकर के दर्शन में Brahma की इतनी विशेषताओं के बावजूद भी एक सबसे प्रमुख विशेषता यह है कि उन्होंने Brahma को अनिर्वचनीय माना है। अनिर्वचनीय का मतलब है जिसे शब्दों के द्वारा हम प्रकाशित या अभिव्यक्त ना कर सकें। तो इन्होंने Brahma के भावात्मक और निषेधात्मक रूप में भी व्याख्या की है। भावात्मक रूप में कहते हैं कि हम Brahma को नहीं जान सकते। उपनिषदों में निषेधात्मक रूप में Brahma की व्याख्या की है और उसी के आधार पर ही shankaracharya ने भी निषेधात्मक रूप में व्याख्या की है। वे कहते हैं कि ब्रह्म जो है नेति नेति अर्थात यह नहीं है, इस तरह से Brahma का वर्णन किया जा सकता है।
नेति नेति का शंकर और के दर्शन में इतना प्रभाव है कि वे Brahma को एक कहने की बजाय अद्वैत कहना ज़्यादा पसंद करते हैं। इस तरह से shankaracharya ने निषेधात्मक व्याख्या की है। अब निषेधात्मक व्याख्या के अतिरिक्त उन्होंने भावात्मक भी विचार दिया है। भावात्मक रूप में इन्होंने बताया है कि ब्रह्म जो है वो सत्य है, जिसका अर्थ है कि वो असत्य नहीं है। वो चित्त है, इसका अर्थ है कि वो अचित्त नहीं है। Brahma आनंद है, इसका मतलब है कि वो दुख स्वरूप नहीं है, यानी उसमें किसी प्रकार का दुख नहीं है। इस तरह से Brahma जो है वो सच्चित आनंद स्वरूप है और सत्यचित्त और आनंद में एक अवियोज्य संबंध है, यानी किसी भी तरह का विभाजन नहीं है। ठीक है, तो इस प्रकार शंकर के दर्शन में Brahma की सच्चिदानंद के रूप में व्याख्या की गई है। ओके, आज हम इतना ही करेंगे। कल हम शंकर के सगुण रूप की, Brahma के सगुण रूप की चर्चा हम करेंगे। Okay, thank you.